नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत के अंदर गर्भपात करवाने के क्या हैं कानून, मतलब कि अबॉर्शन के लॉ क्या हैं हमारे देश के अंदर। अब अबॉर्शन करवाने के भी क्या कोई कानून होते हैं? बेशक हैं, हमारे देश में बहुत सारे स्ट्रिक्ट कानून हैं, किस कंडीशन में अबॉर्शन करवाया जा सकता है या फिर कौन सी जो, जो महिलाएं होती हैं उनको कुछ कैटेगरीज के अंदर डिवाइड किया गया है कि इस कैटेगरी के अंदर ये वुमेन आती है तब जाके वो अबॉर्शन करवा सकती है लीगली। अगर इलीगल पाया जाएगा तो उसके ऊपर सजा का प्रावधान है, जुर्माना का प्रावधान है। इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। और ये मुद्दा अभी हाल ही में क्यों है, अभी आपको इसके बारे में भी पता चल जाएगा। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हाल ही में क्या हुआ कि एक अविवाहित महिला, यानी ध्यान रखिए unmarried, लिव इन रिलेशनशिप में रहने वाली एक महिला जो है उसको 24 हफ्ते हो गए अपनी प्रेगनेंसी को, और 24 हफ्ते के दौरान अब यहाँ पर Supreme Court ने उसे अलाउ कर दिया है कि वो अबॉर्शन करवा सकती हैं। अभी 24 हफ्ते ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, इसको अभी हम देखेंगे। अभी क्या हुआ था, दिल्ली हाई कोर्ट ने जो ये पहले दिल, ये जो लेडी है मणिपुर की थी, ये दिल्ली हाई कोर्ट के पास गई। दिल्ली हाई कोर्ट में जाने के बाद दिल्ली हाई कोर्ट ने इसको मना कर दिया साफ-साफ शब्दों में कि आप जो हैं वो अबॉर्शन नहीं करवा सकती। और दिल्ली हाई कोर्ट ने ये मना क्यों किया था, क्योंकि हमारे देश में एक एक्ट है, उसका नाम है Medical Termination of Pregnancy, जिसको शॉर्ट फॉर्म में MTP कहा जाता है। इस एक्ट का प्रावधान, इस एक्ट का हवाला देते हुए कहा उस महिला को, आप देखिए, आप यहाँ पर गर्भपात यानी कि आप अबॉर्शन नहीं करवा सकते, आप बच्चे को जन्म दे दीजिए क्योंकि 24 हफ्ते हो चुके हैं। देखिए, जब ये हाई कोर्ट के पास गई थी, दिल्ली हाई कोर्ट के पास, तो 23 हफ्ते 5 दिन बीत चुके थे, मणिपुर की ये महिला है। और यहाँ पर जब ये 23 हफ्ते हो गए, लगभग लगभग 24 हफ्ते हो चुके थे, सिर्फ 2 दिन की कमी थी, तो कहा था कि आप एक बच्चे को नहीं मार सकते, आप एक काम करिए, इस बच्चे को जन्म दे दीजिए और इसको फिर किसी को अडॉप्ट करने दीजिए। तो ये दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा था। लेकिन ये जो महिला है फिर वो Supreme Court की तरफ मूव करती है और Supreme Court ने इसको अलाउ कर दिया है। अब यहाँ पर Supreme Court ने इसको अलाउ किया है, इसके ऊपर भी कुछ शर्तें हैं या फिर कहेंगे कुछ कंडीशंस है। Supreme Court ने यहाँ पर डॉक्टर के द्वारा जांच की जाएगी, अगर वो पाएंगे कि चौबीस महीने, चौबीस हफ्ते की जो ये प्रेगनेंसी है यहाँ पर इसका अबॉर्शन सही हो सकता है, अगर हो सकता है तो बेशक कर दिया जाएगा, और नहीं हो सकता तो यहाँ पर इसको अबॉर्शन नहीं करने दिया जाएगा अभी फिलहाल। खैर, हम बात करते हैं दिल्ली हाई कोर्ट की। जो अभी देखिए, मैंने तो आप लोगों को ये चीजें बताई दी हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट ने एक जो एक्ट है Medical Termination of Pregnancy Act, इसके हवाला देते हुए कहा कि आप जो है अविवाहित, देखिए हमारे यहाँ पर एक चीज को आपको ध्यान रखना होगा, विवाहित महिलाओं के लिए ये कानून बात करता है, यानी कि MTP, MTP जो है Medical Termination of Pregnancy Act जो है वो विवाहित महिलाओं को, मतलब इनको ही लेता है। अविवाहित महिलाएं जो लिव इन में रहती हैं, लिव इन रिलेशनशिप में जो रहती हैं, उनको अगर प्रेगनेंसी मतलब उनको प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो वो वहां पर जाके अबॉर्शन कराती हैं तो वो इलीगल माना जाता है, इस चीज को ध्यान रखना। और यहाँ पर MTP के तहत 20 सप्ताह के बाद गर्भपात की अनुमति दी थी। अब यहाँ पर इसमें गर्भावस्था की चिकित्सा समिति नियम यानी कि एक रूल है medical termination termination of pregnancy rule 2003 का, उस रूल का नाम है रूल नंबर 3B। इसमें यह बात बोली गई है कि महिला वैवाहिक स्थिति के बदलाव की बात करते हैं, मतलब कि एक महिला जो विवाहित है उसका तलाक हो जाता है या फिर उस वो विधवा हो जाती है, मतलब कि जो प्रेग्नेंट थी उस दौरान उसके पति की डेथ हो जाती है, या फिर जो प्रेग्नेंट थी उस दौरान उसका तला, तलाक हो जाता है। तो यहाँ पर इस कंडीशन के दौरान ये बात करता है कि यहाँ पर ये जो महिलाएं हैं वो गर्भपात करवा सकती हैं, वो अबॉर्शन करवा सकती हैं, लेकिन लिव इन रिलेशनशिप में या फिर हम जो अविवाहित महिलाएं हैं वो इसमें शामिल नहीं की गई थी। ये रूल कौन सा है? ये थ्री बी रूल है। यहाँ पर ध्यान रखना medical termination of pregnancy rule 2003 का। अब सर्वोच्च न्यायालय का क्या फैसला है? देखिए, सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि हम या जो याचिका करता है, जो पिटिशनर है, इस आधार पर उससे कानून से वंचित नहीं कर सकते, या फिर कहेंगे उसको कानून का लाभ इस आधार पर हम नहीं, मतलब कि ये नहीं मना कर सकते कि वो अविवाहित है। उससे तो एक जो कानून प्रोवाइड करने का उद्देश्य है उसकी भावना के विपरीत है वो। और इसके अलावा फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स, एम्स के निर्देशक के आधार पर महिला की जांच की जाएगी। जो डायरेक्टर हैं वो इसकी जांच करेंगे कि जो महिला है कि दो डॉक्टरों के साथ मेडिकल बोर्ड की स्थापित की जाएगी और महिला की जांच की जाएगी कि हाँ, अगर यहाँ पर महिला को अगर पाया जाता है कि भाई उनका जो अबॉर्शन करने से उनके जीवन को कोई खतरा नहीं है, उनकी लाइफ को कोई खतरा नहीं है, तो वहां पर क्या है, उनका अबॉर्शन कर दिया जाएगा, अन्यथा नहीं किया जाएगा। अगर उनकी राय ऐसा करना सुरक्षित है तो एम्स उस प्रक्रिया को आगे बढ़ा दे सकता है, बढ़ा सकता है और अनुमति दे सकता है कि इसका अबॉर्शन कर दिया जाए। अब बात कर लेते हैं भारतीय संदर्भ में गर्भपात के कानून, जो इंडियन Abortion Law है उनके बारे में। हिस्टोरिकली अगर मैं बात करूं, देखिए 1960 के दशक में अगर हम जाते हैं तो वहां पर अबॉर्शन जो है वो हमारे देश के अंदर अवैध था, इलीगल माना जाता था। और ऐसा करने वाली जो महिलाएं होती थी उनको भारतीय Indian penal code section number 312 के तहत उनको सजा का प्रावधान किया गया था। उनको कैद कर सकते थे अथवा जुर्माना, दोनों ही प्रावधान थे। 1960 के मध्य में जाकर सरकार ने शांतिलाल शाह समिति का गठन किया और उनको कहा गया, शांतिलाल समिति के अध्यक्षता करने वाले समूह को कहा गया कि आप जांच करिए कि गर्भपात क्या हमारे देश में इसके ऊपर कोई कानून बनाना जरूरी है या नहीं है। तो वहां पर पाया गया कि हाँ, हमारे देश में जो अबॉर्शन है उसके ऊपर लॉ बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तब जाके अगस्त 1971 के अंदर संसद द्वारा इस अधिनियम को पारित किया गया था, यानी मेडिकल टर्मिनेशन एक्ट 1971 के अंदर इसको पारित किया गया था।
यहाँ पर 1 अप्रैल 1972 को MTP यानी मेडिकल, मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी अधिनियम 1971 को लागू कर दिया जाता है जम्मू कश्मीर को छोड़कर। इसके अलावा हमारे देश में जैसे मैंने कहा 1860 इंडियन पीनल कोड, उसकी सेक्शन 312 है, जहां पर अगर कोई महिला अपनी सहमति से गर्भपात करवाती है तो एक तरीके से अपराध की कैटेगरी में माना जाता है। यहाँ पर कुछ कैटेगराइज किया गया है कौन सी महिला यहाँ पर वो जो एबॉर्शन करवा सकती है, वो भी उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर एक तरीके से जब महिला मिसकैरेज होता है वहां पर उसकी, उसकी जान को अगर खतरा आता है तो वहां पर वो अपराध की कैटेगरी में नहीं आता, अन्यथा वो अगर वॉलेंट्री जाकर अपने गर्भपात करवा रही है तो वो अपराध की कैटेगरी में आ जाता है। और जो चिकित्सक उसका सहायता कर रहा है तो वहां पर उसको भी, उसके ऊपर भी मुकदमा चलाया जा सकता है। अब परिचय की बात कर लेते हैं। देखिए, गर्भ का चिकित्सकीय समापन अधिनियम यानी MTP, medical termination of pregnancy 1971 act के दो चरणों के आधार पर चिकित्सक द्वारा, यानी जो हमारे देश के अंदर जो प्रैक्टिशनर्स हैं वहां पर उनकी अनुमति के ऊपर जो है एक अबॉर्शन करवाया जा सकता है। दो कंडीशन क्या है, एक तो कंडीशन आती है 12 सप्ताह के ऊपर। 12 सप्ताह के ऊपर अगर किसी को अबॉर्शन करवाना है तो एक डॉक्टर की राय वहां पर बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है। अब 12 सप्ताह से लेकर 20 सप्ताह के अंदर आते हैं तो वहां पर दो जो जो डॉक्टर हैं उनकी सलाह, उनकी राय जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी होती है। और इस कानून के अनुसार कानूनी तौर पर गर्भपात केवल विशेष परिस्थितियों में ही किया जा सकता है, जब महिला की जान को खतरा हो, महिला जो शारीरिक और मानसिक रूप से उसके स्वास्थ्य को खतरा हो, या फिर कहीं कि रेप के कारण गर्भपात हुआ हो, पैदा होने वाला बच्चा जो है वो गर्भ में उचित विकास उसका न हुआ हो और वो विकलांग होने का उसको डर हो, 12 से 20 सप्ताह के बीच के गर्भधारण के संदर्भ में इन सभी बातों को निर्धारण करना है, भाई ये सब चीजें हैं या नहीं है, इसका निर्धारण कौन करेगा, ये दो डॉक्टर की जो टीम है वो निर्धारण करेंगी। और फिर वहां पर अलाउ कर दिया जाता है कि हाँ इनमें से कोई क्राइटेरिया के अंदर वुमेन आती है तो उसको वहां पर अबॉर्शन करवाने दिया जाता है। फिर हाल ही में जो संशोधन किया गया 2021 में संशोधन कर दिया जाता है, जो 12 सप्ताह की जो एक कंडीशन, जो एक लिमिट थी उसको बढ़ाकर 20 सप्ताह कर दिया जाता है, जहां पर एक डॉक्टर की राय वहां पर कंपलसरी कर दी जाती है। और 12 से लेकर मतलब कि 20 से लेकर 24 तक के बीच में वहां पर दो डॉक्टर की जो राय है वो वहां पर अनिवार्य कर दी जाती है। और इसके अलावा 20 से लेकर 24 सप्ताह के बीच में जो गर्भधारण के लिए जो वहां पर महिलाओं की जो कैटेगराइज है उसको 7 कैटेगराइज में बांट दिया जाता है। 7 कैटेगरीज आ जाती है वहां पर, जो कि अब ये आपके सामने मैं दिखाता हूं, ये रही 7 कैटेगरी। जो एक है यौन हमले या फिर कहेंगे जो रेप से पीड़ित हैं, एक जो माइनर्स हैं, अभी हाल ही में जैसे कि कुछ टाइम पहले 16 साल की एक जो बच्ची थी उसका 26 सप्ताह की जो प्रेगनेंसी थी उसको एक तरीके से अलाउ कर दिया गया था अबॉर्शन के लिए, तो माइनर्स इसके अंदर आते हैं। विधवा, जैसे मैंने कहा विधवा होगी, तलाक होने वाली जो जैसी परिस्थितियों के अंदर जो वहां पर उनको अलाउ कर दिया जाता है, या फिर शारीरिक रूप से जो महिलाएं जो विकलांग है यहाँ पर उनके लिए यहाँ एक अलग से कानून होता है कि विकलांग व्यक्तियों के अधिकार अधिनियम 2016 के तहत निर्धारित मानदंडों के अनुसार प्रमुख विकलांगता, इसके अतिरिक्त इसके अंदर क्या होता है कि जो शारीरिक रूप से विकलांग जो महिलाएं हैं उनको अबॉर्शन के लिए अलाउ कर दिया जाता है। मानसिक, जो मानसिक रूप से जो महिला बीमार है उसको वहां पर अलाउ कर दिया जाता है। और भ्रूण की विकृति, जैसे का बच्चे का एक तरीके से जो भ्रूण में एक आ, उसका आ, कहते हैं कि डेवलपमेंट सही ढंग से नहीं हो रहा है, शारीरिक या मानसिक रूप में उसमें हमें देखने को मिलता है कि जब पैदा होगा तो उसके अंदर विकलांगता पाई जाएगी, तो वहां पर वो चीजें अलाउ कर दिया जाती हैं। मानवीय आधार पर या फिर इमरजेंसी में, तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए अलाउ कर दिया जाता है अबॉर्शन के लिए। तो ये सात कैटेगरीज आती हैं। अब MTP के सामने जो चुनौतियां हैं उनके बारे में बात करते हैं। देखिए, जबकि कानून गर्भवती महिलाओं की वैवाहिक स्थिति के, मतलब कि आप देखिए वैवाहिक स्थिति को लेकर यह कानून है, जहां पर पति या पत्नी के साथ अगर तलाक हो गया, विधवापन हो गया है, तो वहां पर बदलाव को मान्यता देता है कि ऐसा नहीं है कि महिला जो विवाहित है उसके साथ उसका पति है तभी वो अबॉर्शन करवा सकती है, ऐसा नहीं है। अगर उसका तलाक हो चुका है या फिर वो विधवा हो चुकी है तो वहां पर भी अबॉर्शन अलाउ कर दिया जाएगा इस कंडीशन में। तो लेकिन ये सब चीजें अविवाहित महिलाओं के ऊपर ये लागू नहीं होती हैं। उप, उच्च विनियमन प्रक्रिया जिसके तहत कानून गर्भवती महिला की निर्णय लेने की शक्ति को मान्यता प्राप्त मेडिकल प्रैक्टिशनर के हस्ताक्षरित करता है और यह आरएमपी के विवेक पर निर्भर है कि गर्भपात किया जाना चाहिए या नहीं चाहिए। मतलब कि यहाँ पर जो महिला है उसको यह अधिकार नहीं है कि उसको अपना अबॉर्शन करवाना है कि नहीं करवाना है। ये आरएमपी के जो यहाँ की मैंने कहा ना कि मेडिकल प्रैक्टिशनर्स हैं उनके विवेक, वो जो कैसे डिसाइड करते हैं उनके ऊपर ही डिसाइड होना होता है, वो डिसाइड करते हैं कि कोई महिला करवा सकती है कि नहीं करवा सकती अबॉर्शन। तो ये एक चुनौती हमारे सामने आती है। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, हमारे देश में अगर मैं अमेरिका के कंपैरिजन में बात करता हूँ या यूके के कंपैरिजन में बात करता हूँ या दूसरे देशों की अगर हम बात करते हैं अबॉर्शन को लेकर, अबॉर्शन जो लॉ है उनको लेकर, तो हमारे देश में बहुत ज्यादा एक तरीके से लिबरल हम कह सकते हैं कि कानून है, जहां पर प्रोग्रेसिव हम कानून देखते हैं दूसरे देशों की तुलना में, तो हम बहुत ज्यादा अच्छी स्थिति में अबॉर्शन के लॉ को लेकर। लेकिन बावजूद इसके कहा गया है कि हमें बहुत ज्यादा पुनर्विचार करना चाहिए। जैसे कि अभी हाल ही में जो एक महिला है जिसको अबॉर्शन करवाना था उसको अबॉर्शन नहीं करवाने दिया गया, तो यहाँ पर उनके चिकित्सकों का नियंत्रण है, ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। महिलाओं को अपने अधिकार, प्रजनन अधिकार पर ध्यान केंद्रित कर देना चाहिए। तो ये सब चीजें की जानी चाहिए। उम्मीद करता हूं कि जो आपका जो आज का जो टॉपिक है अबॉर्शन जो लॉ है हमारे देश के अंदर, वो आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर से आप लोगों को बता देता हूं, इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.